लोग समा चुनाओ इस बार देश की जनता लड़ रही है और इस बार का चुनाओ बीजेपी बनाम जनता का चुनाओ है और यह च कहना है पुर्व स्यम हमन सोरेन की पत्नी कलपना सोरेन का उन्होंने कहा कि यहां के जारखंडी मुलवासी इंडी गटवंधन के साथ है और सांदे की जनता मुझे आशियरबात देने जा रही है कलपना सोरेन से बात की हमारे समादा राकेश ने कि तरफ से सबसे मजबूत सेनापती के तौर पर कलपना सोरें जी ने पूरा मोर्चा समाल रखा है हमारा तिस बक्त बाच्चित करने के लिए कलपना जी है कलपना जी एक तरफ मोदीशा और दिगर्जों की फौर दूसरी तरफ कलपना सोरें लिए पूरा मोर्चा अपने समा और मैं आपको बताना चाहूंगी ये चुनाव जो हो रहा है ये बीजेपी वर्सस जनता हो रहा है क्योंकि जनता तरस्त है और उनका जो प्रतिनिद्व करें हमारे इंडिया गडबंधन के हमारे जो प्रत्याशी है हम उनकी आवाज बन करके लड़ रहे हैं पहला फेज को लगता है ये मोमेंटम इसी तरीके से बरकरार रहने वाल है जार्खंड में हमारे जार्खंडी मुलवासी जितने भी जन है वो इंडिया गडबंधन के साथ में है क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है ये बीजेपी वर्सस जनता का चुनाव हो रहा है और इस कम कमी नहीं खल रही है क्योंकि जो योजनाओ की गंगा हेमन सोरेन जी ने पिछले चार वर्षों में बहाई है उस गंगा का आशिरवाद लेकर के हमारी जनता जनार्दन पूरी तरह से आश्वस्त है कि यहां पे अगर आएगी तो इंडिया गडबंधन की सरकार के सारे हम मारजीन की लड़ाई है यह आश्वस्त है मैं आश्वस्त हूं और यह जो अशिरवाद है जनता का खासकर करके गांडे की जनता का यह आश्वस्त हूं की तीरधनुषपे प्रचंड मात्रा में उसलए जांजी सबी सबील कर चाहूंगी कि देखिए मदान है लोगतंत्र का परवे और हमें घर में नहीं रहना इसको छुटी के तौर पे कोई ना ले यह आपके जम्मेदारी है यह आपका करतव है और जितने भी हमारी सीटों पे हैं परशेप्शन बनाने की विरोधियों के तरब से कोशिस की जारी है कि गांडे के बाद सरकार का चेहरा बदल जाएगा पहले तो यह अपना रिपोर्ट कार्ट समाल ले जारखंड का रिपोर्ट कार्ट क्या होगा वो हमारा चल चुका है और जनता ने देख चुकी है हमारे लिए इतना चिंता ना करें वो लोग पहले अपना भविश्य देखिए बेर शुक्रिया हमसे बाच्चित करने के लिए कैमरामेन देवासीज के साथ राकेश कुमार न्यूस 11 गिरिडी